हेलो फ्रेंड्स, मेरी तो चौहान और मेरे चैनल में आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत है। आज फिर मैं आपके सामने एक motivational story लेकर आई हूँ। I hope ये स्टोरी आपको बहुत पसंद आएगी। स्टोरी पसंद आए पसंद आए तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि स्टोरी आपको कैसे लगी। अगली बार जब भी आप टीवी चैनल देखते हैं या कोई स्पोर्ट्स चैनल देखते हैं, कोई गेम के बारे में देख रहे हो देख रहे हो या किसी स्पोर्ट्स पर्सन के बारे में पढ़ रहे हो, तो थोड़ा सा उस गेम में पार्टिसिपेट करने की कोशिश करिएगा, क्योंकि ये बहुत एक शॉर्टकट है, एक बहुत और एक बहुत अच्छा तरीका है ये जानने के लिए कि कोई भी स्पोर्ट्स पर्सन के बारे में मन में क्या चल रहा होता है जब वो किसी गेम को खेल रहे होते हैं, चाहे वो रिकॉर्ड ब्रेकर हो या फिर या फिर कोई ऐसा पर्सन हो जिसने पेनल्टी लूज़ कर दी हो, या फिर कोई ऐसा आपका फेवरेट पर्सन हो, फेवरेट हीरो हो, फेवरेट स्पोर्ट्स पर्सन हो जो जिसने गेम हार चुका हो किसी रीज़न की वजह से, या फिर ऐसा पर्सन जो था तो बहुत अच्छा प्लेयर मगर किसी अनफॉर्चुनेट इंजरी के कारण घर पर बैठकर वो टीवी चैनल पर वो गेम को देख रहा हो, तो उसके मन में क्या चल रहा है ये जानने के लिए सबसे अच्छा है कि आप उस आप अपने आप को खुद को उस प्लेयर की जगह पर देखें। और एक स्पोर्ट्स होती है वो हमारी लाइफ का मेटाफोर होता है, मतलब हमारे लाइफ में जो भी अप डाउन्स आते हैं वो हम किसी भी एक गेम के गेम में जो अप डाउन है उसके उसको जानकर हम उसको जानने की कोशिश करते हैं। तो बहुत सारी स्पोर्ट्स स्टोरीज़ हैं जो हमने सुनी हुई हैं, जो हमें मोटिवेट करती है, हमें इंस्पायर करती है, पर शायद ही किसी ने Karoly Takacs के बारे में सुना होगा। मेरे ख्याल से बहुत ही कम लोग ऐसे होंगे जिन्होंने Karoly Takacs के बारे में सुना होगा और उनकी जो लाइफ की स्टोरी है, motivational story है, उसके बारे में सुना होगा। तो आज मैं आपको अपने वीडियो में उन्हीं के बारे में बत, बताना चाहती हूँ। Karoly Takacs कौन थे? Karoly Takacs हंगरी के आर्मी में सार्जेंट थे और लगभग 1938 में उनकी एज लगभग 28 ईयर की थी और उस वक्त 28 साल की उम्र में वो अपने कंट्री के लिए टॉप पिस्टल शूटिंग इवेंट में पार्टिसिपेट करते थे और अपनी कंट्री के टॉप पिस्टल शूटर थे। उन्होंने अपनी कंट्री के लिए बहुत सारे नेशनल और इंटरनेशनल चैम्पियनशिप उस वक्त तक जीत चुके थे। और उनका सपना क्या था? उनका सपना था कि ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतने का। उस वक्त जो नेक्स्ट ओलंपिक होने वाला था वो ओलंपिक होने वाला था 1940 में टोक्यो ओलंपिक होने वाला था और उनका सपना था कि उस ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीते और इससे वो बहुत ही कम दूर थे, मतलब गोल्ड मेडल का जो उनका सपना था, उनका जो ड्रीम था, उससे उनकी दूरी बहुत ही कम थी और उसको जीतने ही वाले थे। पर अचानक से क्या होता है कि उनकी लाइफ में एक अनफॉर्चुनेट डिजास्टर आता है, मतलब एक एक दुर्घटना हो जाती है और दुर्घटना कोई नहीं चाहता है कि उनकी लाइफ में किसी भी तरह की कोई कोई दुर्घटना हो। इनके साथ क्या होता है, जब ये आर्मी में अपने ट्रेनिंग सेशन पर रहते हैं तो हाथ में हैंड ग्रेनेड हाथ में ही फूट जाता है।
अब सोचिए, राइट हैंड में उनका राइट हैंड उनका शूटिंग हैंड था और उसी हैंड उसी हाथ में बॉम्ब ब्लास्ट हो जाता है, एक हैंड ग्रेनेड ब्लास्ट हो जाता है, तो हाथ तो पूरा चकनाचूर हो ही जाता है। साथ में उनका जो सपना था, उनका जो गोल्ड मेडल चैम्पियनशिप जीतने का ओलंपिक में जो सपना था, वो भी चूर, बिल्कुल चकनाचूर हो जाता है। और जैसे सभी लोग सोचते हैं, जिस किसी के भी साथ भी कोई अनफॉर्चुनेट कंडीशन बनती है तो अचानक से सबके मन में क्या ख्याल आता है कि आखिर मैं ही क्यों, ऐसी ट्रेजिडी, इतनी बड़ी ट्रेजिडी मेरे साथ ही कैसे क्यों हुई। लगभग सभी के बारे में ये एक, एक ना एक बार आ जाता है। मेरे बारे मेरे मेरे मन में भी कई बार एक ऐसा आया है, तो उनके दिमाग में भी ऐसा आ सकता था कि यार ये इतना बड़ी दुर्घटना मेरे साथ ही क्यों हुई है, है ना, मैं भगवान ने मेरे साथ ही इतना गलत क्यों किया, मुझे ही क्यों चुना है इसके लिए। और वो ऐसा सोच सकते थे और एक हमारे सामने एक एग्जाम्पल सेट कर सकते थे इस आ, कि भाग्य से ज़्यादा इंसान कुछ नहीं कर सकता है। अगर भाग्य ने सोच लिया है कि आपकी लाइफ को डिवास्ट करना है, आपकी लाइफ को ख़त्म करना है, चाहे आप कितने ही अच्छे प्लेयर हो, आपने कितना ही अच्छे अपनी जो लाइफ है, लाइफ के फ्यूचर के बारे में आपने कितना ही अच्छा सोच रखा हो, कितने अच्छे प्रैक्टिस कर ली हो, लेकिन भाग्य से ज़्यादा आप कुछ नहीं कर सकते हैं। वो इस तरह की एक स्टोरी सेट कर सकते थे हम लोगों के सामने, मगर उन्होंने क्या करा, उन्होंने ये सोचा कि मेरे पास जो नहीं बचा, मतलब जो मैंने खो दिया है, जो मैंने डिस्ट्रॉय कर दिया है, जो खो दिया, भगवान ने जो मुझसे छीन लिया है, उसके बारे में फोकस करने से बेटर ये है कि मेरे पास बचा क्या है, उसके बारे में सोचूं। तो उनके पास क्या बचा था, उन्हें किस चीज़ पर फोकस किया, उनके पास बचा था एक मेंटल स्ट्रेंथ बची थी, एक विनर माइंडसेट बचा था, जीतने के लिए डिटर्मिनेशन बचा था, और एक हेल्दी लेफ्ट हैंड बचा था। ऑब्वियस ये सारी चीज़ें उनके पास थी, मतलब मेंटल स्ट्रेंथ थी, विनर माइंडसेट था, डिटर्मिनेशन था जीतने के लिए, और एक उल्टा हाथ बचा था जिसको वो ये सोच रहे थे, उस वक्त उनके दिमाग में ये चल रहा था कि ये मेरे पास जो लेफ्ट हैंड है उसको दुनिया का मैं सबसे अच्छा शूटिंग हैंड बनाकर दिखाऊंगा। और उन्होंने करा भी कुछ ऐसा। उन्होंने क्या करा, जैसे ही उन्हें छुट्टी मिली, मतलब एक महीने के बाद उन्होंने हॉस्पिटल से डिस्चार्ज लिया। बॉडी में बहुत ज़्यादा पेन था क्योंकि तुरंत तुरंत का एक्सीडेंट एक्सीडेंट था उनके साथ जो हुआ, दुर्घटना तुरंत की थी। बॉडी में बहुत सारा पेन था, राइट हैंड उनका ख़त्म हो चुका था। अब सारे काम उनको लेफ्ट हैंड से करने थे। उन्होंने क्या करा, उन्होंने दुनिया की चकाचौंध से दूर हो गए, बिल्कुल बहुत दूर हो गए, सबसे दूर हो गए, और उन्होंने लेफ्ट हैंड को प्रैक्टिस किया, है ना। दर्द बहुत ज़्यादा था क्योंकि जब भी हमारे साथ कुछ ऐसा होता है और हम जो राइट हैंड के साथ काम करते हैं हम ईजिली कर लेते हैं, जो राइट हैंडेड होते हैं वो राइट हैंड के साथ कोई भी काम बहुत ईजिली कर लेते हैं, लेकिन अचानक से उनको वही काम अगर लेफ्ट हैंड से करने को कहा जाए तो वो बहुत ज़्यादा पैनिक हो जाते हैं। मतलब बॉडी में वैसे भी बहुत ज़्यादा दर्द हो जाता है क्योंकि लेफ्ट हैंड को उस चीज़ को करने की आदत नहीं होती है।
तो उसी तरह से एक तो हाथ उनका पूरा ख़त्म हो चुका था, उसकी वजह से बॉडी में बहुत ज़्यादा पेन था। सेकंड, वो लेफ़्ट हैंड से वो कुछ चीज़ करने की कोशिश कर रहे थे जो उनका राइट हैंड कर रहा था, तो उसका दर्द भी उनके साथ था। लेकिन उन इस सब के बावजूद उन, उन्होंने किस चीज़ पर फोकस किया? उन्होंने फोकस किया कि जो उनके पास बचा हुआ लेफ़्ट हैंड है, उस लेफ़्ट हैंड को वो दुनिया का बेस्ट शूटिंग हैंड बनाना चाहते चाह रहे हैं। उनके पास क्या गोल था? उनके पास ये गोल था कि उनके पास जो बचा हुआ हाथ है उसको उनका दुनिया का सबसे अच्छा पिस्टल शूटर हैंड बनाना है, है ना। तो वो दुनिया से दूर रहकर उसको प्रैक्टिस करने लगे। लगभग एक साल के बाद जब लोगों ने उनको एक चैम्पियनशिप में देखा तो वहाँ पर उनके जो दोस्त थे बहुत ज़्यादा खुश हुए, क्योंकि जो कोई अगर चैम्पियन हो, गोल्ड मेडलिस्ट हो और अचानक से उसके साथ दुर्घटना हो जाए और वो अचानक से किसी ग्राउंड पर दिखे, किसी शूटिंग ग्राउंड पर दिखे, तो सब लोग ये सोचेंगे कि ये भाई चेयर अप करने के लिए आया है। और किसी को चेयर अप करना, अगर आप सोच रहे हैं कि उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, आपको इस चीज़ में पार्टिसिपेट करना है, लेकिन दुर्घटनावश आपको वहाँ पर पहुँचने का मौका ना मिले, तो बहुत बड़ी हिम्मत होती है कि आप उस ग्राउंड पे भी चले जाएं। तो उन लोगों ने सोचा, उनके दोस्तों ने सोचा कि भाई बहुत बहुत बड़ी हिम्मत कर ली इसने तो, और उसको बहुत ज़्यादा चेयर अप करने लगे, बहुत कॉम्प्लीमेंट देने लगे कि अच्छा हुआ तुम हमें, मतलब तुम तो नहीं कर पा रहे हो, लेकिन तुम हमें कॉम्प्लीमेंट देने के लिए, हमारे लिए यहाँ पर देखने के लिए आए हो। लेकिन दोस्त बिल्कुल चौंक जाते हैं जब वो सुनते हैं, जब Karoly Takacs उनसे कहते हैं कि नहीं, मैं यहाँ पर तुमको देखने के लिए नहीं आया हूँ, तुमको खेलते हुए देखने के लिए नहीं आया हूँ, मैं तुमसे कंपटीशन करने के लिए आया हूँ, मैं तुम्हारा कॉम्पिटिटर हूँ, इस गेम में मैं भी तुम्हारे साथ पार्टिसिपेट करूँगा। और क्या होता है कि Karoly Takacs कम्पीट करते हैं, पर वहाँ पर क्या होता है, Karoly Takacs उस चैम्पियनशिप को जीत जाते हैं। Karoly Takacs लेफ्ट हैंड से उस चैम्पियनशिप को जीत जाते हैं महज एक साल बाद दुर्घटना के, जो बहुत ज़्यादा बड़ी दुर्घटना थी, है ना, तो वो जीत जाते हैं। और हम सभी की लाइफ में ऐसा होता है कि जब हम कभी बहुत बड़ा कुछ ड्रीम करते हैं तो लोग हमारे बारे में मजाक उड़ाने की कोशिश करते हैं, या फिर हमारे साथ कुछ इंजरी हो जाती है, कुछ दुर्घटना हो जाती है, तो भी लोग हमारा उपहास करने की कोशिश करते हैं, लेकिन और हमें सिंपैथी देने की कोशिश करते हैं। खुद को किसी चीज़ के लिए अगर कुछ आपके साथ गलत हो जाता है तो उस चीज़ के लिए खुद को सिंपैथसाइज करने करना बहुत ज़्यादा आसान होता है, मतलब खुद के बारे में दया की भावना रखना बहुत ज़्यादा आसान होता है। और ऐसा सोच कर कि यार अब क्या हो सकता है, अब तो सब कुछ ख़त्म हो गया, और ये सोचकर उस चीज़ से दूर हट जाना बहुत आसान होता है। लेकिन उस चीज़ पर स्टैंड करना, मतलब उस चीज़ को डबल से करने की कोशिश करने के लिए स्टैंड ही करना, सोचना, ये बहुत टफ डिसीज़न होता है, हर कोई ले, ले नहीं पाता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। हमें ये डिसीज़न लेना पड़ता है अगर हमको फिर से स्टैंड करना है, हम हमारी अपनी लाइफ हमारी अपनी लाइफ को हमको डिस्ट्रॉय नहीं करना है, फिर से स्टैंड करना है, तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि स्टैंड करना, उस चीज़ को फिर से करने की कोशिश करने की भी सोचना।
अब उनका जो सपना था, उनका सपना सिर्फ चैम्पियनशिप जीतने का नहीं था, उनका सपना था कि ओलंपिक में गोल्ड मेडलिस्ट होने का उनका सपना था। लेकिन क्या होता है, दुर्भाग्यवश ये सपने से वो थोड़ा दूर होते हैं, ये जो उनका सपना है वो अनरियलाइज रह जाता है। क्यों? क्योंकि उस वक्त सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा होता है और वर्ल्ड वॉर के कारण लगातार दो बार ओलंपिक को कैंसिल करना पड़ता है और ओलंपिक चार साल में एक बार आता है। तो ऐसे करके उनके दो दो बार ओलंपिक कैंसिल करते हैं तो आठ साल ऐसे चले जाते हैं। 1948 में ये जो नेक्स्ट ओलंपिक होता है, जो मतलब जिसमें सब लोगों ने पार्टिसिपेट किया, वो 1948 में लंदन में होता है। और ओलंपिक में सभी लोगों ने पार्टिसिपेट किया और हंगरी से पार्टिसिपेट करने के लिए Karoly Takacs आए। वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर शूटल पिस्टिंग पिस, पिस्टल शूटिंग चैम्पियन चैम्पियनशिप जो होती है, इवेंट होता है, उसमें अगर मैं कहूँ कि गोल्ड मेडल कौन जीतता है, Karoly Takacs जीतता है, तो आपको बिल्कुल भी सरप्राइज़ नहीं होना चाहिए, क्योंकि उन्होंने अपने लेफ़्ट हैंड के साथ इतनी मेहनत करी, उन्हें अपने उन्होंने अपने आप को इतना आ, अपने लेफ़्ट हैंड को इतना ट्रेन किया है कि वो हर तरह की सिचुएशन, हर तरह की कंपटीशन के लिए वो अपीयर हो सके। तो नाइन उसके बाद जो आ, जो ओलंपिक चैम्पियनशिप होती है वो भी कौन जीतता है, वो जीतते हैं Karoly Takacs जीतते हैं। उसके बाद चार साल बाद फिर से हेलसिंकी में ओलंपिक चैम्पियनशिप होती है, अगेन कौन जीतता है, अगेन Karoly Takacs जीतते हैं। मतलब कि उन्होंने जो उनका सपना था, जो राइट हैंड से वो सपना देख रहे थे कि मैं इस चैम्पियनशिप को जीतूंगा और दुनिया के सामने एक एग्जाम्पल सेट करूंगा, अचानक से उनके साथ एक ट्रेजिडी हो जाती है। ट्रेजिडी होने के बाद वो पूरे तरीके से बिखर जाते हैं, उनका हाथ ख़त्म हो जाता है, पूरी तरीके से बिखर बिखर जाते हैं। फिर अपने आप को वो सरमाउंट करते हैं, अपने आप को इकट्ठा करते हैं, अपने दिमाग को इकट्ठा करते हैं, है ना, अपने स्ट्रेंथ को फिर से लेकर आते हैं, मेंटल स्ट्रेंथ को, और फिर से लेफ़्ट हैंड के साथ प्रैक्टिस करते हैं। और जो काम वो करना चाह रहे थे राइट हैंड के साथ, अब उससे और भी अच्छे तरीके से वो किस किससे करते हैं, लेफ़्ट हैंड के साथ करते हैं। तो हम सभी के साथ ऐसा होता है, हम सभी के जीवन में एक ना एक बार मौका ऐसा आता है कि जब हम अपने सपने से बहुत ज़्यादा पास होते हैं और तभी हमारे क्या होता है, हमारी लाइफ पूरी तरीके से बिखर जाती है, सब कुछ ख़त्म हो जाता है, हमारे से सब कुछ छिन जाता है और हम ये सोचते हैं कि यार अब हम अब हमारे पास क्या बचा है, है ना, कि ऐसा मेरे साथ ही क्यों हुआ है। मगर हमें क्या करना चाहिए उस वक्त जब हमारे पास साथ में ऐसी सिचुएशन बनती है तो हमें क्या करना चाहिए, हमें Karoly Takacs के बारे में सोचना चाहिए। उन्होंने उस वक्त जो सोचा हमें भी वही सोचना चाहिए। हमारे पास क्या बचा है, हमने क्या खोया है, उसकी जगह पे हमें ये सोचना चाहिए कि हमारे पास क्या बचा है। और हमारा जो मेंटल स्ट्रेंथ है, हमारा जो मेंटल टफनेस है, कोई भी दुनिया की ऐसी चीज़ नहीं है जो हमारे मेंटल स्ट्रेंथ को हमसे छीन सके। तो हमारे पास क्या बचता है किसी भी ख़राब सिचुएशन में, जो सबसे ज़्यादा हमारे पास होता है वो होता है मेंटल स्ट्रेंथ होता है। तो खुद के मेंटल स्ट्रेंथ को पहचानना चाहिए, है ना, खुद के जो मेंटल टफनेस है उसको पहचानना चाहिए। और हम जो चैलेंज है, हमारे जो चैलेंज है उसके अगेंस्ट हमको स्टैंड करने की जो हिम्मत है वो हमसे कोई नहीं छीन सकता है। तो हमारा जो भी गोल होता है वो हमारी बॉडी को और हमारे माइंड को हेल्प करता है किसी भी बैड सिचुएशन से, किसी भी नेगेटिव सिचुएशन से ओवरकम करने के लिए हमको वो हेल्प करता है। तो हमारे पास क्या होना चाहिए? हमारे पास पॉजिटिव माइंडसेट होना चाहिए, एक पॉजिटिव अप्रोच होना चाहिए, क्योंकि जीतना किसी भी स्किल पर डिपेंड नहीं करता है, जीतना डिपेंड करता है हमारे एटीट्यूड पर, हमारे माइंडसेट पर जीतना डिपेंड करता है। चाहे वो किसी भी तरीके की जीत हो, चाहे वो कोई गेम हो या हमारी लाइफ हो या कोई भी काम हो, जीतना डिपेंड करता है हमारे माइंडसेट पे। स्किल एक ज़रूरी चीज़ है, लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ क्या है? माइंडसेट ज़रूरी है, हमारी पॉजिटिविटी ज़रूरी है, है ना, हमारा एटीट्यूड ज़रूरी है, हमारा कौन सा माइंडसेट ज़रूरी है, हमारा विनर माइंडसेट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आई होप आपको स्टोरी बहुत अच्छे से समझ में आई होगी, motivational story बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताइए कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं अगले ही ऐसी बहुत अच्छी मोटिवेशनल वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।